Hello everyone, welcome back to your own channel study world of Vidya. और आज के इस वीडियो में हम लोग जो मध्य प्रदेश जेल प्रहरी का एग्ज़ाम हुआ है 23 दिसंबर को, उसके सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस करने वाले हैं कि आप लोगों के किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आए हैं। मेरे पास क्वेश्चंस भी हैं, लेकिन क्वेश्चंस को हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग जानेंगे कि आप लोगों को किन टॉपिक्स पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। तो यहाँ पर जो आज करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आए हैं वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड चार से पाँच क्वेश्चंस आए हैं और यहाँ पर क्वेश्चंस जो करंट में जिसकी डेथ हुई है उनके बारे में भी पूछ लिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर बात कर लेते हैं इंग्लिश में। तो इंग्लिश में आप लोगों की सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट आ रहे हैं, ईडियम्स फ्रेजेस आ रहे हैं और यहाँ पर क्वेश्चन टैग भी बन रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात कर लेते हैं साइंस में न्यूमेरिकल। तो साइंस में जो न्यूमेरिकल हैं उसमें तीन से चार क्वेश्चंस बन रहे हैं और हिंदी में वही टॉपिक्स हैं सेम, रस, अलंकार, समास, संधि, उपसर्ग, प्रत्यय, विकारी, अविकारी और सही बाकी के पहचान करो, ये टॉपिक भी आ रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन। तो पहला जो क्वेश्चन आया था वो था जीवन शक्ति योजना किस राज्य ने शुरू की थी? तो इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो मध्य प्रदेश में कोरोना संकट काल में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश की जनता की जरूरतों को पूरा करने के साथ महिलाओं के लिए घर बैठे रोजगार देने के लिए जीवन शक्ति योजना लागू की थी। यानी कि जीवन शक्ति योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई थी? तो मध्य प्रदेश में की गई थी। किसने शुरू करी थी? तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने शुरू की थी। और इस योजना के जरिए महिलाएं घर बैठे मास्क बनाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि रामविलास पासवान जी का निधन कब हुआ था? तो रामविलास पासवान जी का निधन 8 अक्टूबर 2020 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि हर्षिता तोमर किस खेल से संबंधित हैं? तो ये लेजर सेलिंग है। इनके बारे में डिटेल में जान लेते हैं। तो 16 साल की हर्षिता तोमर ने इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबांग में चल रहे एशियाई खेल 2018 में ओपन लेजर सेलिंग चैंपियंस में ब्रॉन्ज मेडल जीता था और वह सेलिंग में मेडल जीतने वाली देश की सबसे छोटी महिला बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, रस के कितने अंग होते हैं? ये क्वेश्चन दोबारा रिपीटेड है, ये पहले भी क्वेश्चन आ चुका है इसी एग्जाम में। तो रस के चार अंग होते हैं। पहला है स्थायी भाव, सेकंड है विभाव, थर्ड है अनुभाव एवं फोर्थ है संचारी भाव। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि स्वच्छ सर्वेक्षण में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो इंदौर राज्य शीर्ष पर रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि संध्या अग्रवाल किस खेल से संबंधित है। ये क्वेश्चन भी आप लोगों का रिपीटेड है, मध्य प्रदेश एमपी में ये क्वेश्चन अभी दो तीन दिन पहले ही आया था। तो संध्या अग्रवाल एक पूर्व भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी हैं जो कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान भी रह चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि लता मंगेशकर जी का जन्म कब हुआ था? तो लता मंगेशकर जी का जन्म 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर मैंने हर्षिता तोमर के बारे में आप लोगों को बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन ये मुझे समझ नहीं आया ये क्या था, रामदेवरा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ये क्वेश्चन एग्जैक्ट मुझे नहीं पता और मैं आप लोगों को कोई भी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं देना चाहती। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं कि एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या था, राष्ट्रीय उद्यान कौन सा आया था। यहाँ पर मुझे इतने ही क्वेश्चंस मिले थे। अगर आप लोगों को इससे ज़्यादा क्वेश्चंस पता हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं, जिससे कि बाकी स्टूडेंट का भी भला हो जाए। Thanks for watching the video.